हेलो एवरीवन, मैं जया स्वागत करती हूँ Lighthouse Souls में। आज मैं आपको जिस क्रिस्टल के बारे में बताऊंगी वो है सेलेनाइट, जो इस तरह से शाइनी वाइट कलर में दिखता है, ठीक है। ये बहुत ही फाइन वाइब्रेशन रखता है। ये एक ऐसा क्रिस्टल है जो खुद तो प्रोटेक्शन देता ही है, साथ ही साथ बाकी क्रिस्टल्स को भी क्लेंस करने की इसकी खूबी है, ठीक है। सो आप, अ, देखिएगा कभी भी selenite plate, selenite stick, selenite bowl, selenite box, multiple ways हैं सेलेनाइट को यूज़ करने के, और कुछ नहीं तो आप ऐसे टम्बल फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, एक सेलेनाइट ब्रिक अपने पास रख सकते हैं, आपके डेस्क, वर्क डेस्क जो है वहाँ रख सकते हैं, जिससे कि आपका जो वर्क एरिया है वहाँ जितने भी नेगेटिविटी है या जो भी लोअर वाइब्रेशन है वो सब एब्जॉर्ब होकर क्लेंस होते रहे, ठीक है। सो इस तरह से there are lots and lots of ways to, uh, have protection using this crystal, ठीक है। ये क्रिस्टल ऐसा क्रिस्टल है जो हमें, uh, प्रोटेक्शन देता है, बाकी क्रिस्टल्स को भी क्लेंस करने की खूबी रखता है। एंड एक चीज़ ज़रूर ख्याल रखिएगा, स-, जब भी सेलेनाइट रखते हैं इसको कभी भी वाटर से क्लेंस मत करिए। ये इसमें खुद में इतनी खूबी रहती है कि ये बाकी को, बाकी क्रिस्टल्स को क्लेंस करने की खूबी रखता है। सो आपको लगे तो आप इसको स्मोक से, एनी काइंड ऑफ स्मोक, आप, अ, कपूर हो गया, अ, गूगल धूप हो गया, देन सेज हो गया, विच एवर स्मोक का वे, अ, आपको कन्वीनियंट लगे उस वे से इसको क्लेंस कर सकते हैं, ठीक है। एंड, अ, इन, इनके थ्रू इसको यूज़ करके बाकी क्रिस्टल्स क्लेंस कर सकते हैं। फिर ये एक ऐसा क्रिस्टल है जो, अ, हमको क्लैरिटी ऑफ माइंड दिलाने, मीन्स माइंड में जो क्लैरिटी चाहिए उसमें देने में हेल्प करता है, हमारे क्राउन चक्र को हील बैलेंस अपलिफ्ट करने में हेल्प करता है। आपको यदि, अ, एंजेलिक गाइडेंस चाहिए हो, हायर गाइडेंस चाहिए हो, तो भी इस क्रिस्टल को आप यूज़ कर सकते हैं। ये इतना डीप, अ, सूदिंग कामिंग इफेक्ट देता है कि, अ, जो, जो स्पिरिचुअल वर्क करते हैं, मेडिटेशन बहुत ज़्यादा करते हैं या any kind of spiritual, uh, work में है, सो वो ये क्रिस्टल यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका ब्रेसलेट यूज़ कर सकते हैं, अ, 108 बीट की माला यूज़ कर सकते हैं, विच एवर कन्वीनियंट वे आपको लगे उस वे से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको आपकी टेलीपैथी इनहांस करनी हो किसी पर्सन के साथ तो आप इसको, अ, यूज़ कर सकते हैं, ब्रेसलेट फॉर्म में या ऐसे टम्बल फॉर्म में, अ, यूज़ कर सकते हैं डेली मेडिटेशन के दौरान, या आप ऐसे जपमाला के तरह ये ऐसे माला भी पहन सकते हैं, ठीक है। ये, अ, उसके बाद ये तो हो गया। अब आपको यदि फैमिली का प्रोटेक्शन करना हो तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, इस तरह से आप, अ, ग्रिड के लिए ऐसे सेलेनाइट वॉन्ड्स यूज कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपके पूरे घर को प्रोटेक्शन दे सकते हैं। मीन्स ये एक ऐसा क्रिस्टल है जो बहुत सूदली, सू-, सूदिंगली, कामली आपके पूरे घर में जो भी नेगेटिविटी, अ, से प्रोटेक्शन देना है उसमें ये क्रिस्टल यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो इस तरह इसको आप क्या कर सकते हैं, घर के कॉर्नर्स में आप प्लेस कर सकते हैं, अदरवाइज आपका नक्शा जो है उसमें इस तरह से ग्रिडिंग फॉर्म कर सकते हैं कि ये आपको प्रोटेक्शन दे, ठीक है। फिर कुछ लोग जो, अ, रेकी और ये सब, अ, हीलिंग मोडालिटीज़ में काफ़ी हैं, सो उन लोग, अ, या अदर शामनिक, अ, वेज यूज़ करते हैं तो उन लोग जो है ऐसे वॉन्ड्स को एंटिटीज डिटैच करने के लिए भी यूज़ करते हैं फ्रॉम ऑरा। ऑरा से एंटिटीज डिटैच करने हो तो उन लोग ये यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर साइकोलॉजिकली बोले तो ये एक ऐसा क्रिस्टल है जो असिस्ट करता है हमें हमारा जजमेंट इंप्रूव करने में, हमारा जो इंसाइट है, हमारे को थर्ड आई मीन्स एक जो इंट्यूशन है उसको एनहांस करने में ये क्रिस्टल बहुत अच्छे से हेल्प करता है। फिर मेंटली बोले तो हमारे अंदर जो एक कंफ्यूजन कई बार बहुत चल रहा होता है ना, what to do this और दैट, उसमें जो असमंजस वाली स्थिति रहती है उससे बाहर निकलने में या वो जो कंफ्यूजन है उसको क्लियर आउट करने में ये क्रिस्टल बहुत अच्छे से हेल्प करता है। मीन्स एक डीप पिक्चर आपको समझ में आ सके उसमें ये बहुत अच्छे से हेल्प करता है। फिर हमें आ, हमारा सबकॉन्शियस लेवल पे भी हमें हील करता है, जिससे कि हम एक क्लियर पर्सपेक्टिव, एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग हमको मिल सके हमारे लाइफ के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद यदि आप इसको एक चीज़ ख्याल रखिएगा कि सेलेनाइट बहुत फ्रेजाइल क्रिस्टल रहता है, ठीक है। सो कभी भी इसको बहुत लंबे समय तक के पानी में मत रखिए। मैं जनरली कोई भी क्रिस्टल को पानी में क्लेंस करने की सलाह नहीं देती हूँ, और सेलेनाइट ऐसा क्रिस्टल है जिसको तो बिल्कुल भी नहीं, no no kind of crystal है, वो घुलना स्टार्ट हो जाएगा द मोमेंट आप उसको पानी में रखोगे तो, ठीक है। फिर सेलेनाइट बहुत अलग अलग टाइप के आते हैं, लाइक ऑरेंज ब्राउन सेलेनाइट आता है। अब इसमें क्या खूबी रहती है कि वो जो है अर्थ की अर्थ की जो एंजेलिक एनर्जीज है उसको यूज करते हुए आपको हीलिंग करनी हो तो ये crystal orange brown selenite use कर सकते हैं। फिर ब्लू सेलेनाइट आता है जो हमें हमें थर्ड आई चक्र को एनहांस, हमारा थर्ड आई चक्र को एनहांस करने में, इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। फिर जब मेडिटेशन के दौरान जो क्लटर चिटचैट चालू रहती है ना माइंड में, उसको शट करना हो तो ये क्रिस्टल बहुत अच्छा है। फिर आपको किसी प्रॉब्लम के कोर तक के जल्दी पहुँचना है तब भी ये क्रिस्टल बहुत अच्छे से हेल्प करता है। फिर अगला मैं बताऊँगी ग्रीन सेलेनाइट के बारे में, ठीक है। ग्रीन सेलेनाइट जब भी आपको कुछ अपने हाईएस्ट गुड पाथ के लिए तरफ आगे बढ़ना हो, ठीक है, एंड आपको समझ में नहीं आ रहा हो, उस केस में आप ग्रीन सेलेनाइट यूज कर सकते हैं, बिकॉज ये हमको हमारे जो अच्छाइयाँ हैं उससे रूबरू दिलाने होने में मदद करता है। एंड उसका जो इफेक्ट किस तरह से आप उसको यूज़ कर सकते हो जिससे कि आप आपका जो स्पिरिचुअल पाथ है, जो आप जो सोल पर्पस के लिए आए हो वो आप फाइंड आउट करके उसमें आगे बढ़ सको, उसमें वो बहुत अच्छे से हेल्प करता है। फिर अगला मैं बताऊँगी एक फिश टेल सेलेनाइट होता है जो डीप लेवल पे हीलिंग देता है नर्व्स को, ठीक है। ये भी बहुत कामिंग सूदिंग इफेक्ट देता है हमारे को, इमोशनल लेवल पे सूदन अप करने में ये क्रिस्टल बहुत अच्छे से हेल्प करता है। प्लस बहुत ज़्यादा लाइफ में टेंशन्स चल रहे हों तब भी उनको क्लियर आउट करके सूदन सूदिंग इफेक्ट चाहिए हो तो ये क्रिस्टल यूज़ कर सकते हैं। फिर अगला आता है डेजर्ट रोज सेलेनाइट। ये हमारे अंदर जो सेल्फ इम्पोज प्रोग्राम्स रहते हैं कई बार, ठीक है, उसको क्लियर आउट करने, डिसॉल्व करने में ये बहुत अच्छे से हेल्प करता है, ठीक है। उन प्रोग्रामिंग को हटाने में एंड then उसका जो रिप्लेसमेंट हमको चाहिए है, ठीक है, what you have to keep means उस प्रोग्राम को हटा के कुछ और प्रोग्राम आपको डालना है तो उस केस में एफर्मेशंस यूज करके इस क्रिस्टल्स को बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो इस तरह से सेलेनाइट आप प्रोटेक्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल क्रिस्टल्स की क्लेंजिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको डीप लेवल पे हीलिंग चाहिए हो, क्राउन चक्रा की हीलिंग करनी हो, आपका साइकिक इंप्रूव करना, एनहांस करना हो, उसमें ऐसे मल्टीपल इतने ज़्यादा वैरायटी ऑफ यूजेस है इस क्रिस्टल के कि जितना भी आप यूज़ करो आपको नए नए इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे आपके लाइफ में, है ना। Thank you.